आज हमारे साथ बौत धरम के जानकार सुदीराच सिंग जी हैं और हम उन्से जानेंगे कि पाली में सम्विधान का मतलब क्या है और हमें उसे क्यों मराना चाहिए सुदीराच सिंग जी बताईए हमें पाली में एक शब्द होता है धा धा मूल शब्द है धा का अर्थ है मतलब है धारण धा से पहले अगर वी लगा दिते हैं विधा हो जाता है या विधी हो जाती है दोनों का ही अर्थ पाली में सेम है विधा का भी और विधी का भी विधा और विधी का मतलब है धंग या प्रकार या मैनर या तरीका या तौर और अगर ने लगा देते हैं बाद में तो ये सब्द बन जाता है विधान विधान ने लगते ही ये आदिशात्मक हो जाता है आग्यावाचक हो जाता है विधान का मतलब है कि ये आपको आग्या है ये आपको करना है ऐसा माना जाता है इसको आज की भासा में नियम बोलते है और अगर विधान से पहले इसमें हम सम लगा देते हैं तो सम का मतलब है एक समान यानि जो नियम है वो सब के लिए एक समान आदेश देता है तो वो हो जाता है सम विधान और सम विधान में अगर हम सम्यक और लगा दें पहले तो सम्यक माने सही यानि सही एक सा आदेश आत्मक नियम ऐसे करके इसको सम्यक सम विधान बोलते हैं सम्यक सब्द का पिर्चलन जादा नहीं है पाली के समय, भगवान के समय, भगवान सारी बातों में सम्यक का इस्तमाल या सम्यक का उप्योग करते थे मगर अब यह understood है, यह माना जाता है कि सभी जितनी भी चीजे हैं, वो सही करनी है यह सम्यक सब्द एक तरह से सालेंट चलता है तो बचा सम विधान यानि कि समतावाचक जो सम नियम दे सम विधा दे, सम विधी दे और जो उसका πालन करता है उसको विधायक बोलते हैं, ये भी पाली का شब्द है सम विधान सत्तर साल पहले से भारत में नहीं था भारत में जो और विधिया चल ले थी जो और नियन नियम चल ले थे वो संविधान नहीं मने चाहते थे वो सारे के सारे विधान या विसम विधान मने चाहते थे 70 साल पहले लग भग पूरे देश में जब संविधान बना सम्मिधान लागू हुआ तो एक खुशी का वातरबन हुआ कि अब सभी को समानता की सिक्षा समानता का आदेश समानता का भोजन समानता की नीन समानता की इज़त यानि हर चीज सबको समान मिलेगी इस उपलक्ष में इस खुशी में दुनिया में जहां जहां भी सम्विधान लाग हुए हैं, जहां जहां भी सम्विधानिक नियम बने हैं, जहां जहां भी कॉंस्ट्टूशन बनते हैं, उनका एक दिन होता है, उस दिन को वो उत सब के रूप में मनाते हैं और अधिकतर तेसों में इसकी छुट्टी भी होती ह भारत में इसकी छुटी नहीं होती है मर इसको मनाने का पिछले करीब 10-12 साल से बहुत तेजी से आया है पिछले साल लगबग 2000 से ज़्यादा कायकरम पूरे देश में इसके लगे और इस साल लगबग 3500 के करीब कायकरम पूरे देश में लग रहे हैं क्योंकि बुद्ध के समय में सम्विधानिक विवस्था 16-16 जनपदों में थी बुद्ध के बाद बुद्ध ने विविधान बनाए और बुद्ध के बाद ये सारी विवस्था लगबग 500-500 साल तक चली उसके बाद ब्रहंदत के हत्या के बाद में सम्विधान की रूप रेका और सम्विधान लागू होना भारत से खतम हो गया गायब हो गया और इतने 2000 साल के बाद लगबग जाके 70 साल पहले फिर सम्विधान बना तो सम्विधान की महत्ता उन लोगों को पता है जिनोंने विसम्विधान में जिन्द की जी है हाला कि सम्विधान बनने के बाद और सम्विधान लागू होने के बाद अभी विसमताओं का दौर है मगर फिर भी ये उम्मीद और इसाशा के रूप में कि एक ना एक दिन सम्मिधान पूरी तरह से लागू होगा और इसको पूरे देश में उन्नती और पूरे भारत में ये प्रगती के तौर पे मार माना जाएगा लोग इसका धूम दाम से उत्सब मनाते हैं 26 नुवंबर 1949 को ये पहली बार अंगी करत हुआ था अडॉप्ट हुआ था 284 लोग थे जिनोंने इस पे साइन किया पूरे देश ने इसको माना तब से लगतार इसका उत्सब धीरे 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 फूरे देश के अंदर तमाम देश के अंदर बढ़ता जा रहा है सम्मिधान बहुत इंपोर्टेंट दस्ताविज होता है किसी भी देश के लिए क्योंकि देश के हर नागरिक को वो चलाता है हर नटीज इसके हिसाब से चलती है एक अकेला आदमी जो जंगले में रहता हो या प्रत्वी में रहता हो या यूनिवर्स में रहता हो उसे किसी विधान के आवशकता नहीं होती मगर वो आदमी अगर महले में घर में दफतर में कार में सड़क पर जहाज में रेल में या कहीं भी ऐसी सावजिन जगे जाएगा पब्लिक प्लेस पर जाएगा तो वहां उसे कुछ नियम पालन करने होते हैं ऐसे ही किसी भी देश में जो नागरिक रहता है उसे देश के नियम पालन करने होते हैं ये नियम और अपनियम पूरी दुनिया में चलते हैं जिनसे दुनिया सुचार रूप से जलती है और भारत का जो समविधान है वो विसमें बहुत ही जादा माना जाता है लगबग 20 द अपनी सुधा के नुसार समय के हिसाब से इसमें आप संसोधन कर सकते हैं इसको बदल सकते हैं और इसको ठीक कर सकते हैं ऐसी निया मवली पिछले धायजार साल में अभी तक भी नहीं आई है ये सबसे ज़्यादा इसलिए परचलत में है क्योंकि इसमें पूरे देश का समाव है और ये जंतंत्र द्वारा गरतंत बनाता है और इसलिए इसकी खाशित इस बात में भी आती है कि ये सभी भाषा सभी धर्मों को भाई-भाई का नारा देते देता है एक ये अकेली किताब ऐसी है जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिक, इसाई, धर्म, बहुत, जैन जितने भ बन्त के लोग हैं वो सब बरावर और भाई-भाई माने जाते हैं इसी में वो खाशित है कि एक शड़क चलता आदमी भी प्रधानpreneंत्री की पोस्ट पर जा सकता है, एक पड़ा लिखा आदमी सरकार की किसी भी पोस्ट पर जा सकता है, विधाय काम कर सकता है, एक शड़क इसके अंदर जो एक मनुस्य के लिए होती है उसके fundamental right के तहत में जो कि इसकी सबसे बड़ी नीव है उसके तहत में दी गई है और इसके अंदर इसको कभी भी बदला नहीं जा सकता क्योंकि इसको में बदलने का प्रावधान नहीं है आपको कोई परशानी है तो आप इसके कह प्रावधान है कि आप अपने परशानी करके उसमें एक amendment एक संसोतन ला सकते हैं इसलिए यह सबसे खूबसूरत सबसे अच्छा समिधान है इसको मनाने का उत्सा पूरे देश में है बहुत सारे लोग एक दूसरे को गिटिंग्स देते हैं कुछ मठाई बाटते हैं बहुत सारे जगे जगे रेलियां हैं समिधान की रेली है साइकल रेली है कार रेली है कहीं बुद्विहारों में कहीं धर्मिस्तलों पे कहीं बैटकों में इसका लगता दोच जारी है जो भारती है जो भारत कर रहने वाला है जिसको देश में विस्वास है जो देश वक्त है वो इ दुनिया की सबसे बहतिन किताब है, इसको हमें पढ़ना चाहिए, इसे पढ़ना चाहिए, इसको समझना चाहिए, इसमें नारियों के लिए, खासतोर से महिलाओं के लिए आजादी का दस्तावेज एक खजाना चपा हुआ है, क्योंकि महिलाएं इस दस्तावेज से पहले, इ देश में कभी कोई भी भाग ऐसा नहीं हुआ जो देश अलग हो इसने देश को इंटिगेट किया है समगर किया है समगर इसमें विकास किया है धन्यवाद